नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं अमंग Friends Sandip चैनल। दोस्तों आज हम देखेंगे अगर आप इंडियन पोस्ट ऑफिस के अंदर एक सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आपको कौन सा कौन सा फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको तीन फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। देखिए पहले वाला फॉर्म ये मेन अकाउंट ओपनिंग फॉर्म, उसके बाद देखिए ये केवाईसी फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा ये वाला, और एक पेन स्लिप फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए पहले वाला फॉर्म फिलअप करते हैं। ये बहुत ही ईजी है, बहुत ही आसान है। देखिए दोस्तों पहले वाला जो पोर्शन है उसको छोड़ दीजिए। उसके बाद देखिए टू द पोस्ट मास्टर और जो पोस्ट ऑफिस है उस पोस्ट ऑफिस का एड्रेस दे दीजिए जैसे मैंने दिया यहाँ पे। उसके बाद जो एप्लीकेंट है उसका पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पे दे दीजिए। अगर जॉइंट अकाउंट है तो दूसरी फोटो यहाँ पे दे दीजिए दूसरे बंदे का। उसके बाद देखिए मैं तो यहाँ पे फिलहाल एक सिंगल अकाउंट ओपनिंग फॉर्म का एग्जाम्पल ले रहा हूँ। देखिए तो यहाँ पे मैंने एक नाम दे दिया, देखिए चरण झाई। उसके बाद ये ये सेविंग्स अकाउंट है इसलिए यहाँ पे सेविंग्स लिख दीजिए। और, और भी कुछ ऑप्शन है पर यहाँ पे हम लोग जस्ट सेविंग अकाउंट के बारे में बोलेंगे। उसके बाद देखिए जो एडिशनल फैसिलिटीज़ है पोस्ट ऑफिस की ओर से, यहाँ पे आप टी टिक दे सकते हैं, ए और बी ऑप्शन, बी ऑप्शन और सी ऑप्शन के देखिए मैंने जैसे दिया chequebook required, ATM card facility etcetera etcetera. और डी जो ऑप्शन है वो यहाँ पे नहीं लागू होगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए ये मैंने सेल्फ दे दिया, अकाउंट होल्डर टाइप। ठीक है, उसके बाद देखिए क्या है, उसके बाद अगर ये माइनर के लिए ओपन हो रहा है, माइनर मतलब कोई बच्चे, अगर बच्चे के लिए ओपन हो रहा है तो देख उसका जो डेट ऑफ बर्थ जो है वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे देना पड़ेगा, उसका जेंडर यहाँ पे देना पड़ेगा, और उसका जो नेम ऑफ द गार्जियन, उसका पिता माता का नाम, रिलेशनशिप यहाँ पे देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और उसका जो एज प्रूफ वहाँ पे देना पड़ेगा, एज प्रूफ मतलब कोई सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पे देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो फिलहाल ये तो हम लोग जस्ट नॉर्मल एक एप्लीकेशन फॉर्म कर रहे हैं, माइनर के लिए नहीं। तो उसके बाद देखिए क्या है पॉइंट नंबर टू पे आप कितना अमाउंट देखिए यहाँ पे डाल, डाल रहे हैं पहले खाता खोलने के वक्त। तो देखिए यहाँ पे हम, मैं एक एग्जांपल के तौर पे थाउजेंड रुपीज़ दिया हूँ, तो उसका देखिए कैपिटल लेटर में वन थाउजेंड ओनली दे रखा हूँ। तो दोस्तों देखिए एक बात, यहाँ पे कैपिटल लेटर जब मेंशन कर दिया तो वहाँ पे कैपिटल लेटर ही आप देना। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए पार्टिकुलर्स मतलब जो एप्लीकेंट है उसका जो पार्टिकुलर्स डिटेल्स यहाँ पे देना चाहिए। तो देखिए मैंने दे दिया यहाँ पे name of the name of the applicant. उसके बाद देखिए उसका हस्बैंड, फादर और मदर, मैं या फादर पे टिक दिया हूँ और फादर का नाम दे दिया हूँ, जेंडर दे दिया हूँ, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे देना पड़ेगा, और उसका देखिए वर्ड भी देना पड़ेगा डेट ऑफ बर्थ, जैसे मैंने यहाँ दे दिया सिक्स मई नाइनटीन नाइन्टी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका आधार नंबर दे दीजिए यहाँ पे। देखिए ये जो मैंने क्रॉस मार्क्स डाला हूँ ना दोस्तों, यहाँ पे आपका आधार नंबर दे देना। हाँ, उसके बाद देखिए पैन नंबर, पैन नंबर ये यहाँ पे जो मैं क्रॉस मार्क्स दे रखा हूँ वहाँ पे पैन नंबर दे देना। उसके बाद देखिए सी I F I D, तो दोस्तों अगर आपका यहाँ पे उस बैंक में पहले से ही अकाउंट है तो आपको सी I F I D मिलेगा वो पासबुक के अंदर। तो अगर ये नए अकाउंट आप ओपन कर रहे हो तो सी I F I D आपको नहीं मिलेगा, तो ये छोड़ दीजिए। उसके बाद देखिए आप आपका जो प्रेजेंट एड्रेस जहाँ पे आप रह रहे हो अभी, उसका वो एड्रेस यहाँ पे दे दीजिए जैसे मैंने दिया। ठीक है दोस्तों, और परमानेंट एड्रेस मतलब जो आपका घर का एड्रेस, वो अगर इससे मैच होता है तो यहाँ पे दो दे दीजिए, अगर डिफरेंट है तो यहाँ पे दे दीजिए वो डिफरेंट एड्रेस। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर दे दीजिए यहाँ पे जो मैंने एक्स एक्स दिया हूँ।
यहाँ पे आईडी प्रूफ वो लोग चाहते हैं। देखिए आईडी प्रूफ के आप किसी भी एक आईडी प्रूफ दे सकते हैं, Aadhaar card, PAN card, voter card, कोई बात नहीं। तो मैंने यहाँ पे जस्ट पैन कार्ड दे दिया और यहाँ पे जो दिख रहा है ना मैं, ये जो document number slash date of issue slash issue of authority, ये सब यहाँ पे होगा, ठीक है दोस्तों। ये पहले वाला एक्सेस के जगह में डॉक्यूमेंट नंबर मतलब पैन कार्ड का नंबर, उसके बाद डेट ऑफ इशू और इशूइंग अथॉरिटी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद है एड्रेस प्रूफ। तो एड्रेस प्रूफ के जैसे मैं आधार कार्ड दे दिया हूँ, तो आधार कार्ड का जो डॉक्यूमेंट्री नंबर यहाँ पे दे देना, डेट ऑफ इशू यहाँ पे देना और स्लैश दे के यूसिंग अथॉरिटी यहाँ पे दे देना, ठीक है दोस्तों। ये छोड़ दीजिए। उसके बाद नीचे देखिए एक सिग्नेचर लगेगा। ये सिग्नेचर स्पेसिमेन सिग्नेचर जो एप्लीकेंट का है, एक ही एप्लीकेंट है यहाँ पे, इसलिए मैंने दिया। अगर जॉइंट एप्लीकेंट है तो यहाँ पे दे देना उसका सिग्नेचर, ठीक है दोस्तों। और उसका जो नाम यहाँ पे मैंने दे दिया कैपिटल में, आप भी दे देना। उसके बाद देखिए ये तो हो गया। दूसरी पेज में देखिए कुछ डिक्लेरेशन है, ये सेविंग्स अकाउंट के लिए नहीं लगेगा। आप पूरा का पूरा नीचे आ जाइए, वहाँ पे देखिए यहाँ पे है सिग्नेचर और thumb impression of the applicant, ठीक है। यहाँ पे सिग्नेचर कर देना और थंब इंप्रेशन दे देना, कोई बात नहीं। यहाँ पे डेट दे देना जिस दिन में आप वो जमा कर रहे हो इस फॉर्म। तो उसके बाद देखिए एक नॉमिनेशन है, नॉमिनेशन तो मैंडेटरी है, देखिए दोस्तों। तो नॉमिनेशन के लिए आपको ये ये जगह भरना पड़ेगा आपको। देखिए तो यहाँ पे एप्लीकेंट का नाम, ये सेविंग्स अकाउंट, ओके। उसके बाद देखिए नॉमिनी, नॉमिनी जो आप देना चाहते हैं, जैसे देखिए यहाँ पे उसका जो फादर है, फादर का नाम मैंने दे दिया रामचरण झाई। उसके बाद जो रिलेशन वो दे दिया फादर, ठीक है दोस्तों। उसके बाद तो इस फादर का फुल एड्रेस, आधार नंबर आप दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते, ऑप्शनल है। और ये अगर ये जो नॉमिनी है वो अगर माइनर है, मतलब बच्चे हैं, तो उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे देना चाहिए, ठीक है दोस्तों। शेयर ऑफ इंटरनल मतलब ये पे पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट होगा अगर एक ही नॉमिनी हो। अगर दो तीन नॉमिनी हो तो यहाँ पे आप परसेंटेज बदल सकते हो, जैसे फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट हो गया और सिक्सटी परसेंट फोर्टी परसेंट ऐसे ही, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए ये आपको भरना नहीं पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे अगर माइनर हो आपका नॉमिनी तब यहाँ पे भरना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों, नहीं तो इसको छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं। और उसके बाद देखिए अगर आपका जो जो एप्लीकेंट है वो अगर इलिटरेट है, ठीक है, तो इलिटरेट अगर होगा तो यहाँ पे दो विटनेस लगेगा, दो साक्षी लगेगा, उस साक्षी का सही और जो सिग्नेचर यहाँ पे देना पड़ेगा और उसका नेम एंड एड्रेस यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आके जो एप्लीकेंट एप्लीकेंट का एक सिग्नेचर होगा और यहाँ पे प्लेस और डेट देना होगा, ठीक है दोस्तों। तो हो गया ये। और उसके बाद जो पोर्शन है ये पूरा का पूरा पोस्ट ऑफिस के लिए है, तो ये यहाँ पे आप छोड़ देना। तो हो गया ये फॉर्म फिलअप। तो दूसरे जो के आई सी है वहाँ पे हम लोग जाते हैं। देखिए के आई सी फॉर्म बहुत ही ईजी है। देखिए यहाँ पे आप एप्लीकेंट का नाम देना पड़ेगा, C I F I D number तो आप नहीं पाओगे अगर नई एप्लीकेंट हो। अगर एग्जिस्टिंग एप्लीकेंट हो उस पोस्ट ऑफिस का तो C I F I D number आपको मिल जाएगा, पासबुक में दे देना। उसके बाद देखिए सिग्नेचर, यहाँ पे दो सिग्नेचर करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए केवाईसी में तो दो सिग्नेचर कर देना और यहाँ पे एक पासपोर्ट साइज फोटो अटैच कर देना, ठीक है दोस्तों। अगर सिंगल एप्लीकेंट हो, अगर जॉइंट एप्लीकेंट हो उसके लिए भी सेम ही प्रोसेस लागू होगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, कुछ पर्टिकुलर से जो आपको फिलअप करना पड़ेगा, बहुत ही ईजी है। नाम है, हाउस नंबर है, रोड है, दे दीजिए जो आपका एप्लीकेबल है। जैसे मैंने दे दिया village, pin code, mobile number यहाँ पे दे दीजिए, आधार नंबर दे दीजिए, लोकेलिटी, लैंडमार्क, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और ईमेल आईडी अगर आप देना चाहते हो तो दे दीजिए, पैन नंबर दे दीजिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद जैसे मैंने पहले भी कहा था, देखिए फोटो आइडेंटिटी प्रूफ, आप ये यहाँ पे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी देखिए, पैन कार्ड दे दीजिए और proof of address Aadhaar card दे दीजिए, कोई बात नहीं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, एप्लीकेंट का एक सिग्नेचर होगा अगर सिंगल एप्लीकेंट हो, अगर डबल एप्लीकेंट जॉइंट एप्लीकेंट हो तो यहाँ पे दूसरे एप्लीकेंट का सिग्नेचर। तो देखिए केवाईसी कितना ईजी है, हो गया। उसके बाद देखिए पेन स्लिप आता है। पेन स्लिप क्या है, कुछ नहीं, जो स्लिप के जरिए आप पहले बार आपको अकाउंट ओपन करने के समय जो राशि आप बैंक में जमा कर रहे हो वही पेन स्लिप है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए इसका दो पार्ट है, एक कस्टमर कॉपी, एक पोस्ट ऑफिस कॉपी। ये कस्टमर कॉपी आपके पास रह जाएगा और पोस्ट ऑफिस कॉपी वो ले लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे क्या फिलअप करना करेगा, यहाँ पे तो सेविंग बैंक अकाउंट है तो यहाँ पे एसबी में टिक देना पड़ेगा और जो पोस्ट ऑफिस है वो पोस्ट ऑफिस का नाम, ब्रांच और ब्रांच नाम यहाँ पे होगा, ब्रांच नेम, अकाउंट नंबर तो आपको नहीं मिलेगा तभी, ठीक है। उसके बाद डेट दे देना यहाँ पे और जो एप्लीकेंट का नेम है, कितना अमाउंट आप डाल रहे हो, वन थाउजेंड ओनली यहाँ पे दे दीजिए, यहाँ पे वन थाउजेंड लिख दीजिए और यहाँ पे एक सिग्नेचर कर दीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक सिग्नेचर कर दीजिए, सेम यहाँ पे भर दीजिए पूरा का पूरा। देखिए नेम, कितना अमाउंट आप दे रहे हो उसका जो वर्ड में लिख दीजिए, यहाँ पे, यहाँ पे डेट दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया ये तीनों फॉर्म। तो दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों, कोई बात नहीं। अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से थोड़ी सी ही मदद मिला तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर कर देना, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, तो मुझे भी अच्छा लगेगा। तो दोस्तों फ़िलहाल यहाँ पे वीडियो स्टॉप करता हूँ। धन्यवाद, जय हिंद।